जय हिंद, जय भारत। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं आज जो इसराइल है, ठीक है, और हमास। यहाँ पे हम फ़िलिस्तीन की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, इतना ध्यान रखना। हम यहाँ पे इजराइल और हमास की बात कर रहे हैं, जो कि तुम लोग काफ़ी सात अक्टूबर के बाद से तो डेली सुन ही रहे होगे कि इजराइल और हमास के बीच में जो युद्ध चल रहा है उसमें दुनिया जो है दो हिस्सों में बटी हुई है, दो हिस्सों में बटी हुई है। बहुत से ऐसे जो खासकर जो ठीक है, खासकर जो यूरोपीय कंट्री हैं या फिर हम कहें कि जैसे कि अमेरिका हो गया, जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये सब इजराइल के पक्ष में हैं। और बाकी मुस्लिम कंट्रीज़ जो हैं, जो ऑब्वियस सी बात है इजराइल के अगेंस्ट होंगे, क्योंकि वो वैसे भी आक्रमण कर चुके हैं। अच्छा, तुम लोगों ने इतने दिन से जो चीज़ें देख रहे हो, तुमने ये तो चीज़ समझ ली होगी कि इजराइल जो है ये चारों तरफ से, चारों तरफ से अरब कंट्रीज से घिरा हुआ है, चारों तरफ अरब कंट्रीज़ है, ठीक है, चारों तरफ अरब कंट्रीज़ है। ये तो तुम्हें पता ही है कि चारों तरफ अरब कंट्रीज़ है, इतनी छोटी सी चीज़ें समझ में आ गई होगी अब तक। ये जो अरब कंट्रीज़ हैं इनमें कोई भी ऐसा देश नहीं है जो इसमें घुसा ना हो। इजराइल में जिसने प्रहार करने की कोशिश ना की हो, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, ठीक है, किसी कोई ऐसा नहीं है जिसने कोशिश ना की हो। यूएई की बात हम छोड़ देते हैं क्योंकि वो एक अपने में एक अलग सोच रखता है, वो सिर्फ अपने ग्रोथ के ऊपर ध्यान देता है बस, ठीक है। तो सबने इनको ठोकने की कोशिश करी है, लेकिन इनका डिफेंस सिस्टम इतना तगड़ा है या रिटेलिएट करने की जो चीज़ें हैं वो इतनी बेहतरीन है कि कोई टिक नहीं पाता। खैर, हम यहाँ पे ये सब चीज़ें नहीं बात करेंगे, बहुत टाइम हो गया, तुम लोग सुन भी काफ़ी दिन से रहे होगे। इजराइल और हमास वॉर में एक बहुत मतलब सीरियस चीज़ चल रही है, वो ये है कि इजराइल बच्चों को मार रहा है और वाकई में ऐसा हो रहा है कि बहुत से बच्चे मर रहे हैं, बहुत से बच्चे, और यहाँ तक कि हम कहें कोई एक साल का है बेचारा, कोई दो साल का है, बहुत और बहुत गलत हालत में मर रहे हैं, मतलब बहुत बुरी हालत हो जाती है उनकी जब भी बम पड़ता है, जो भी है यार, बहुत बहुत गलत चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे लेकिन एक चीज़ तुम्हें थोड़ा सा समझनी पड़ेगी। देखो, जब युद्ध होता है यार तो बहुत सी कैजुअलिटीज़ ऐसी होती हैं जो कि आदमी समझ नहीं पाता है, मतलब समझने की बात छोड़ दो, बहुत सी कैजुअलिटीज़ ऐसी होती हैं जो डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे, तुम देख तक नहीं पाओगे। भारत में ऐसा नहीं हुआ क्या? भारत में ऐसा बहुत हुआ है। कश्मीर की जब हम बात करते हैं, कश्मीरी पंडितों की बात करते हैं, बहुत पहले हो चुका है ये चीज़ें, बहुत एक्सट्रीम लेवल पे हो चुकी हैं ऑलरेडी, ठीक है। बट वो चीज़ें उस समय सोशल मीडिया नहीं था इतना, इतना टीवी ने कवरेज नहीं दिया था, तो उतनी चीज़ें हाईलाइट नहीं हुई। लेकिन ऐसा नहीं कि भारत में नहीं हुआ है, हो चुका है, ठीक है। चलो, अब हम किसी दिन तुम लोगों को हम बताएंगे, ये सब स्टोरीज सुनाएंगे, तब तुम्हें बताएंगे कि क्या क्या हुआ था। आ, एक जगह थी यार बांग्लादेश के पास, सैंतालीस अड़तालीस की बात है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे कभी। चलो, तो इजराइल हमास के हम यहाँ पे बात कर रहे थे। देखो दिक्कत क्या है, सबसे पहले हमास ने अटैक किया, ठीक है, वो ग्लाइडर, वो पैराग्लाइडर लेके आए, बढ़िया भूनते हुए चले गए, खुले में रेप किया। सबसे पहले पूरी स्टोरी समझना, उसके बाद हम बात करेंगे कि, कि चीज़ें हो क्या रही हैं। उसने क्या किया, खुले में रेप किया, ठीक है, रेप किया, गैंग रेप किया, छोटे बच्चों को, पहले वीडियो आए थे, अब तो वो हट गए हर जगह से कि बच्चे को निकाल के गोली मार दी है और गर्भवती महिला को, मतलब बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, बहुत सारे अभी तो बंधक बनाए हुए हैं हमास। खैर, इजराइल ने जब वापस से मारना चालू किया, क्योंकि एक दिन में 5000 मिसाइलें किसी देश के ऊपर गिर जाती तो उसका दिमाग ख़राब हो जाता है। और इजराइल जैसा देश जो वैसे भी डिफेंस के मामले में कितना पावरफुल है, तो इजराइल कभी भी डिफेंस यूज़ नहीं करता है, समझ रहे हो। जैसे कि मान लो आ, किसी देश के ऊपर हमला हुआ तो वो क्या करता है कि पहले अपनी सुरक्षा करेगा, ये चीज़ें करेगा, नहीं, इजराइल तुरंत जवाब देता है, तुरंत जवाब देता है। उसने पहले कह दिया था कि हम लोग एक वॉर में हैं और इसका जवाब देंगे, जो है हमास का खात्मा कर देंगे, वो कर भी रहा है, बहुत सारी सुरंगें ख़त्म कर दी हैं। अब यहाँ पे एक जो छोटी चीज़ आती है, जो छोटे बच्चों वाला पार्ट है, देखो, क्योंकि देखो सैनिक मर रहे हैं, हमास के जो आतंकी मर रहे हैं वो तो बात अलग है, लेकिन ये जो छोटे बच्चे मर रहे हैं ये बहुत गलत हो रहा है। लेकिन इसके पीछे भी एक रीज़न समझो, देखो लॉजिक तो कोई इसमें नहीं हो सकता है। इजराइल अपनी टेरिटरी बचाने के लिए, इजराइल अपनी टेरिटरी बचाने के लिए क्या करता है कि वो हमेशा उन चीज़ों पे, उन जगह पे टारगेट करता है जहां से हमला शुरू हुआ था, जहां से हमला शुरू हुआ था। ये चीज़ सीएनएन न्यूज़ ने और सीएनएन न्यूज़ ने कवर करी थी, ठीक है। तो होता क्या है कि जो हमास हमला करता है, ठीक है, हमास जो हमला करता है वो करता है बीचों बीच से, बीचों बीच से, जिसमें क्या करता है वो औरतों को और बच्चों को आगे कर देता है, ठीक है, औरतों और बच्चों को आगे कर देता है। बहुत से ऐसी तुमने वीडियो विजुअल्स देखे होंगे जिसमें बेचारे ये औरतें और बच्चे ये मारे जाते हैं बेगुनाह, इनका कोई दोष नहीं, इनको क्या लेना देना युद्ध से। अब सोचो ये उस जगह पे, अब तुम तो सो रहे हो अपने घर पे, ठीक है, तुम अपने घर पे सो रहे हो सुकून से, ज़्यादा ज़्यादा अगर लाइट चलेगी मच्छर काटेंगे इतना ही तो होगा। जो वहाँ पे सो रहे हैं उनके जस्ट बगल में बम गिर जाता है, वो बच्चे इतने छोटे छोटे, समझो बात को, कितनी कितनी सीरियस चीज़ है ये, ठीक है। इजराइल का डिफेंस सिस्टम क्या कहता है कि जहां से हमला शुरू हुआ है वहीं पे टारगेट करता है वो। अब मान लो ये एक पॉइंट है, ठीक है, यहां पे हमला शुरू हुआ, यहां से हमला करना चालू किया इजराइल पे, ठीक है, यहां पे हमला इजराइल के ऊपर करना चालू किया। अब यहां पे पूरा सोसाइटी बसी है, ये बीचों बीच एक घर था जहां से हमला करना चालू किया, तो यहां पे जो मिसाइल होती है वो लॉक कर देता है वो। वैसे तो इजराइल का जो मतलब टेक्निक है, जो तकनीकें हैं इनके पास, वो बहुत ब्रूटल टाइप है कि मतलब अगर 10 आदमी खड़ा है किसी एक को पिन पॉइंट करके मारना होगा उसी को मारेगा बस। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि जहाँ से ओरिजिन हुआ है, जहाँ से हमले हो रहे हैं, इजराइल प्रॉपर डिफेंस सिस्टम उसका वहीं पे लॉक किया जाता है। जो एयर सिस्टम होता है, मतलब जो स्ट्राइक करना होता है उसको यहीं पे वो लॉक करता है, वहीं पे जब बम फटता है तो आगे जितने भी लोग हैं, जितने भी बच्चे हैं, वो सब उसकी चपेट में आते हैं। अब इजराइल इसके लिए क्या कदम नहीं उठा रहा है? बिल्कुल कर रहा है, वो एड भी पहुंचा रहा है, चिकित्सा सेवाएं दे रहा है और बहुत सारा ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे बहुत सारी चीज़ें कर रहा है, लेकिन वो पॉसिबल हो नहीं पाएगा। वो इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि पूरा एरिया तुमने ध्वस्त कर दिया है, पूरा पूरा एरिया ध्वस्त हो चुका है।
बस दिक्कत यहाँ पे ये है कि वो जो बच्चे मर रहे हैं वो नया कुछ भी नहीं है, ठीक है। गलत हो रहा है, बहुत एक्सट्रीम गलत हो रहा है, लेकिन अगर तुम लोग यार ये सोच रहे हो कि कितना चीज़ें गलत हो रही हैं, इससे एक्सट्रीम लेवल पे गलत हो चुका है। दिक्कत यह है उस समय कुछ कवरेज नहीं थी, इस समय कवरेज करने की एक क्षमता है लोगों के पास, इसलिए इस वॉर को एक तरफा नहीं देखा जा सकता है। हाँ, एक चीज़ ज़रूर हो सकती है, सीज़ फायर ज़रूर हो सकता है, मतलब कि ये युद्ध जल्द ही रुकेगा ज़रूर, जब लेकिन रुकेगा तभी जब हमास को पूरी तरीके से इजराइल ख़त्म कर देगा, क्योंकि उसका एक मिशन पे निकलता है इजराइल सीधे। उसने पहले एयर स्ट्राइक करके उन जगहों को ख़त्म कर दिया जहां से हमला शुरू हो रहा था। अब वो डोर टू डोर सर्चिंग चल रही है उसकी, क्योंकि क्या है कि अब पता लगे कोई अस्पताल है, स्कूल है, उसके नीचे से सुरंग गई है, क्योंकि तुम्हें भी पता है हमास का पूरा अड्डा सुरंगों में था, ठीक है। तो वो अब पूरी सुरंग को निपटा रहा है। मेरे कहने का मतलब यह है कि वो अब आगे के लिए, उसने बोल ही दिया था नेतन्याहू ने कि आगे के लिए कभी भी हमास का कोई भी एक परिंदा पर नहीं मार पाएगा इजराइल पे। अब ये उनकी टेरिटरी है, उनका मसला है, उनको समझने देते हैं। बस एक चीज़ वही जो गलत है जो बच्चों के साथ हो रहा है, क्योंकि यार वो जो छोटे-छोटे बच्चे कपड़ों में लपेट के आ रहे हैं, किसी का हाथ किसी का पैर, मतलब अजीब, देख भी नहीं पाओगे तुम लोग। हमने तो बहुत से न्यूज़ चैनल फॉलो कर रखे हैं जहाँ से हमें डिटेल जो देखते हैं मिलती है, बहुत ब्रूटल हो जाती चीज़ें। तो बस प्रे यही करते हैं कि सीज़ फायर हो, मतलब ये जो गोलीबारी है सब चीज़ें बंद हो जाएं। और हमास आतंकी है लेकिन ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा, लेकिन इसका जो हर्जाना भुगत रहे हैं वो भुगत रहे हैं फ़लस्तीन के लोग, ठीक है। तो कुछ नहीं किया जा सकता इसमें, इजराइल किसी की सुनता नहीं है वैसे भी, आप कितने भी सैंक्शन लगा दोगे उस पर, वो अपने आप में इतना सफिशिएंट है कि अपनी चीज़ें खुद कर लेता है। इकॉनमी उसकी तगड़ी है, डिफेंस सिस्टम उसका तगड़ा है, क्योंकि बहुत से लोग उससे टेक्निक लेते हैं। इसीलिए देखो तुम यूएई खुल के नहीं आ रहा है खिलाफ में उसके, अमेरिका खुल के नहीं आ रहा है खिलाफ में, या खिलाफ में आता ही नहीं है, वो बस ये बोल देता है कि हाँ वहाँ पे चिकित्सा पहुँचा दो बस। तो ये बहुत सारे रीज़न है जिसकी वजह से इजराइल कभी भी अपनी चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, वो ये ज़रूर कर रहा है, बहुत बार ये किया है उसने कि जो बच्चे तकलीफ में हो रहे हैं उनके लिए प्रॉपर एड दे रहा है, चिकित्सा दे रहा है, प्रॉपर उनके लिए दवाई, खाना, जो फर्स्ट एड किट होती है वो सारी चीज़ें पहुंचा रहा है, ये कर रहा है वो। लेकिन अगर सोचो कि वो हमला ही रोक देगा, ये इजराइल तो नहीं करेगा खैर, क्योंकि वो रुकता है नहीं। चलो एक कल फिर मिलते हैं किसी इसी तरीके के टॉपिक के साथ, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।